जय हिंद दोस्तों, सभी को नमस्कार। मैं आपके बीच राकेश चौधरी। तो कई बच्चे टाइम टेबल की बात करते हैं दोस्तों। आज का जो टाइम टेबल है वो थोड़ा सा चेंज है, क्योंकि रात्रि सवा नौ बजे आपके जीके क्लास होती है, उसकी जगह आपकी क्लास कर दी गई आपके मॉडल पेपर आपके वन, और इस प्रकार के जो मॉडल पेपर आपके वन से लेकर पूरे के पूरे सौ मॉडल पेपर होंगे। और ये समय रहेगा आपके रात्रि नौ बज के पंद्रह मिनट पे डेली। टारगेट अपना क्या है, बाईस अप्रैल का। जिनका पेपर दस मार्च को है तो दिन थोड़े बचे, तो अपना टारगेट अब किस पे है, बाईस अप्रैल पे। तो सारे विद्यार्थी इस प्रकार के मॉडल पेपर को लगाइए, जिसमें GD, tradesman, store keeper, clerk आदि के प्रश्न भी आपको शामिल किए गए। वैसे मॉडल पेपर आपके जीडी और ट्रेडमैन से ही रिलेटेड है, तो सारे विद्यार्थी इस सेशन को ज्यादा से ज्यादा शेयर करना भाई साहब। और यहाँ पे देखिए, अगर आप हमारे द्वारा सौ मॉडल टेस्ट पेपर लेना चाहते हो तो दोस्तों तो ले सकते हो, जिसके लिए नाइन्टी नाइन रुपए फीस रहेगी। Eight nine double eight two three two eight five four पे आप मैसेज करके अपना नाम बता सकते हो कि सर मुझे मॉडल पेपर चाहिए। सब्जेक्ट वाइज आपको जीके, मैथ, Reasoning, साइंस के आपको क्वेश्चन चाहिए तो वन नाइनटी नाइन पे आप पे करना पड़ेगा। तो देखते अपने क्वेश्चन की ओर, अपना लास्ट क्वेश्चन क्या छोड़ा था हमने। तो रात अपने बात कर रहे थे पॉलिटिकल की, तो पॉलिटिकल से आगे चलते हैं। कितने नंबर करा दिए थे, बीस नंबर क्या? देखिए अब तो प्रश्न संख्या बीस हो चुका था, प्रश्न संख्या इक्कीस देखिए क्या दिए गए। भारतीय संविधान सभा, यहां पे दो बातें दोस्तों, एक आपसे बोल रहा है कि संविधान सभा बनी कब थी, एक तो बात है संविधान सभा बनी कब थी और संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई थी। दो बातें, एक तो है पहली बैठक, तो पहली बैठक अलग बात है दोस्तों। पहली बैठक की अगर बात की जाए तो जब स्थापना की जाएगी तभी तो होगी। हमारे संविधान सभा की जो स्थापना की थी वो किसने की थी, कैबिनेट मिशन ने। किसने की थी, केबी, कैबिनेट मिशन के द्वारा। अगर आपसे कोई पूछ ले कि कैबिनेट मिशन भारत कब आया था, कैबिनेट मिशन भारत कब आया, तो याद रखना मार्च उन्नीस सौ छियालीस के अंदर ये भारत में पहुंचता है। एक तो ये प्रश्न बनता है भारत आया। अब प्रश्न आता है कि सर कैबिनेट मिशन ने संविधान सभा की स्थापना कब की थी, तो आपको ध्यान देना है छह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को इस संविधान सभा की स्थापना की जाती है। और भारत के लिए एक क्या बनाया जाता है, वो बनाया जाता है जिसका नाम आता है संविधान सभा बनाई जाती है। क्या बनाई जाती है, संविधान सभा का गठन। और संविधान सभा का गठन किसने किया, कैबिनेट मिशन ने। और इस संविधान सभा के गठन के अंदर कुल कितने व्यक्ति शामिल हुए, ये प्रश्न एग्जाम में आएगा, बस यही याद रखना है। ऊपर वाली बात भूल जाना, पर इतना याद रखना संविधान सभा के अंदर कुल लोगों की संख्या कितनी बनी थी, तीन सौ नवासी मेंबर। इनमें से आपके देसी रियासत के सदस्य कितने थे? देसी रियासत के सदस्य, देसी रियासत के सदस्यों की अगर बात की जाए तो ये याद रखना आपके तिरानवे सदस्य। कितने सदस्य भैया? तिरानवे सदस्य। दीपक इधर देख, तिरानवे सदस्य। अगर बात की जाए यहाँ पे महिलाओं की बात की जाए, महिलाओं की, तो महिलाओं के जो सदस्यों की अगर बात की जाए तो वो सदस्य कितने थे आपके? पंद्रह मेंबर थे। कितने मेंबर थे? पंद्रह। महिलाओं की संख्या कितनी थी? पंद्रह। ये आपको ध्यान देना है। संविधान सभा के लिए गठन किया गया और ये गठन किसने करवाया? कैबिनेट मिशन ने। और संविधान सभा का चुनाव कई बार आता है कि सर इसके चुनाव का प्रकार क्या है, तो इसके चुनाव का प्रकार याद रखना दोस्तों, चुनाव का प्रकार है अप्रत्यक्ष। क्या है भैया? अप्रत्यक्ष चुनाव हुआ। कैसे हुआ भैया? अप्रत्यक्ष। और इस अप्रत्यक्ष में कितने सदस्यों ने भाग लिया था आपके? 389, जिसमें से देसी रियासत के सदस्य बोले तो तिरानवे, महिलाओं की संख्या बोले तो आपके, लेकिन इसमें से ब्रिटिश, ब्रिटिश जो ब्रिटिश प्रांत थे, ब्रिटिश राज्य थे, वहां पे जो अंग्रेज व्यक्ति या भारतीय व्यक्ति जो भी हो, उनमें से सदस्य कितने थे? दो सौ बानवे मेंबर। कितने थे? दो सौ बानवे। और चीफ कमिश्नरी क्षेत्र जिसको बोलते हैं देसी रियासत, सॉरी आपके केंद्र शासित प्रदेश, चीफ कमिश्नरी, कमिश्नरी, तो चीफ कमिश्नरी क्षेत्र कितने थे आपके? चार। तो टोटल मिलाओगे सदस्य कितने हो जाएंगे? थ्री एट्टी नाइन। संविधान सभा का गठन कब किया गया? छह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस। अगर ऑप्शन में ना मिले तो ये पहली बैठक की बात करता है, तो पहली बैठक हुई थी नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को। तो यहाँ पे आपको याद क्या रखना है कि संविधान सभा बनाई किसने, तो आप क्या बोलोगे सर? कैबिनेट मिशन ने। संविधान सभा का गठन कब किया गया? छह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को। संविधान सभा का जो आपके गठन किया गया उसका चुनाव कैसा था? अप्रत्यक्ष। कैसा था? अप्रत्यक्ष। इसमें जो सदस्य चुने गए वो टोटल मेंबर कितने चुने गए? थ्री एटी नाइन। इस थ्री एटी नाइन में से देसी रियासत के रजवाड़े जो होते थे, राजा महाराजाओं के रजवाड़े, वहां से कितने मेंबर चुन के आए? तिरानवे। और ब्रिटिश प्रांत यानी कि अंग्रेजों ने अपने राज्य बना रखे थे, वहां से कितने सदस्य चुन के आए, जिनको हम क्या बोलेंगे? एमएलए। क्या बोलेंगे भैया? एमएलए सदस्य बोलेंगे। रख लोगे याद? अगले प्रश्न को देखिए क्या दिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन। संविधान सभा के उद्घाटन अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? अब संविधान सभा के उद्घाटन अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की? ऑप्शन में दिया गया पंडित जवाहरलाल नेहरू, बी आर अंबेडकर और आपके डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद या डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। अब संविधान सभा के अधिवेशन की बात कर रहा है, अधिवेशन का मतलब होता है कोई ना कोई उसकी क्या करना, बैठक करना। क्या करना? बैठक करना। अब याद रखना हमारे संविधान सभा निर्माण में कुल कितनी बैठकें हुई हैं और कुल अधिवेशन बोले तो कितने हुए हैं? टोटल अधिवेशन की अगर बात करें तो बारह अधिवेशन। पहली बैठक की बात करें या पहले अधिवेशन की बात करें तो पहली बैठक और अधिवेशन की अगर बात की जाए अधिवेशन, तो वो याद रखना आपके हुआ था नौ दिसंबर, नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को। और नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को कैसा सदस्य चुना गया? अस्थायी। कैसा अध्यक्ष आया था? अस्थायी। अब उत्तर बता सकते हो आप, अब उत्तर आपका क्या रहेगा? Doctor Sachchidanand Sinha. Doctor Sachchidanand Sinha right हो जाएगा दोस्तों।
तो यहां पे संविधान सभा का अध्यक्ष कौन था? संविधान सभा का अध्यक्ष बोले तो क्या बोलोगे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। अब डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को अस्थाई से यानी कि स्थायी क्या बनाया जाएगा? अध्यक्ष बनाया जाएगा। अस्थाई अध्यक्ष से स्थायी अध्यक्ष कौन बना हमारा? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। ये कब बनता है? संविधान निर्माण की दूसरी बैठक 1946 में। कब बनता है? दूसरी बैठक 1946। एक छोटा सा प्रश्न है, डॉक्टर सच्चिदानंद पहली बैठक के अध्यक्ष बने थे या दूसरी बैठक के अध्यक्ष बने थे? इतना बता दो। यहां पे क्या लिखा मैंने? पहली बैठक के कैसे अध्यक्ष चुने गए? ये अस्थाई। कैसे चुने गए? ये अस्थाई। और स्थायी अध्यक्ष कौन चुने गए आपके? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। यही दोनों पेपर में प्रश्न आते हैं। संविधान सभा का पहला अस्थायी अध्यक्ष कौन था? तो आप बोलोगे सच्चिदानंद सिन्हा। संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष कौन था? तो आप क्या बोलोगे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। जबकि बी आर अंबेडकर को क्या बोलते हैं? भारतीय संविधान का क्या बोलते हैं? पिता कहा जाता है। बी आर अंबेडकर का बर्थडे बता दो किस तारीख को आता है, इसका हैप्पी बर्थडे कब आता है, ये बताइए सारे विद्यार्थी। बी आर अंबेडकर का जन्मदिन बताइए भाई सारे के सारे विद्यार्थी, अब पता चलेगा पढ़ते हो नहीं पढ़ते। बी आर अंबेडकर की जयंती पर प्रत्येक वर्ष 2020 से आपके मौलिक अधिकार दिवस बनाए जाते हैं, फंडामेंटल राइट्स डे आते हैं। और फंडामेंटल राइट्स डे की अगर बात की जाए, इसकी जो शुरुआत हुई थी दोस्तों वह हुई थी आपके 14 अप्रैल। तो यानी कि 14 अप्रैल को इसकी जयंती आती है और 14 अप्रैल को कौन सा दिवस आता है? मौलिक, मौलिक अधिकार बोल रहा हूं अभी, मौलिक अधिकार दिवस। तो मौलिक अधिकार दिवस किस तारीख को आते हैं? 14 अप्रैल को। एक छोटा सा प्रश्न बता दो मुझे, 5 सितंबर को किसका बर्थडे आता है? 5 सितंबर को किस महापुरुष का जन्मदिवस मनाया जाता है जिसके उपलक्ष्य में आप क्या करते हो? शिक्षक दिवस मनाते हो, टीचर्स डे मनाते हो। कौन से है भैया? डॉक्टर सर्वपल्ली। और हमारे देश का पहला उपराष्ट्रपति कौन था? डॉक्टर। और हमारे देश का दूसरा राष्ट्रपति कौन था? डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। अगले प्रश्न को देखिए क्या देगा नेक्स्ट प्रश्न में। संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष, अभी पढ़ा है, जस्ट अभी पढ़ा है दोस्तों, गलत कोई नहीं करेगा। विद्यार्थी सेशन को ज्यादा से ज्यादा शेयर करेंगे, लाइक भी करते चलेंगे। संविधान सभा का जो अध्यक्ष था दोस्तों वो याद रखना आपके, वह था डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। और ये कौन सी बैठक का बना था भैया? बैठक कई बार पूछा था, अभी तो बताया था यार, कौन सी बैठक का? प्रथम बैठक का। और पहली बैठक की डेट और पूछेगा आपसे 9 दिसंबर 1946 को। और अगर प्रश्न आ जाए डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद क्या था, आप बोलोगे सर संविधान सभा में एक तो स्थायी अध्यक्ष बना दिया इसको, और बाद में ये संविधान का क्या कहलाने लगा? अध्यक्ष। तो हमारे संविधान का अध्यक्ष बोले, स्थायी अध्यक्ष बोले, और ये कौन बना? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। कब बना? 11 दिसंबर 1946 को। अब एक छोटा सा प्रश्न बताइए, बी एन राव कौन था? बी एन राव कौन था? तो याद रखना दोस्तों, ये संविधान सभा का, संविधान संविधान सभा का, सभा का एक, एक क्या था? सलाहकार था, सलाहकार। संविधान सभा का सलाहकार कौन था? बी एन राव। और बी एन राव ने हमारे प्रारूप, प्रारूप समिति, समिति की रूपरेखा तैयार की है, समिति की रूपरेखा तैयार की है, रूपरेखा। लेकिन प्रारूप समिति का तो सर हमने जनक और कुछ पढ़ा है, प्रारूप समिति का जनक बोले या इसका जो अध्यक्ष पूछे वो आपको बताना है, जो हमारे संविधान का जनक है बी आर अंबेडकर। ठीक है भाई साहब, अब एक छोटा सा प्रश्न बता दो, संविधान दिवस किस तारीख को आता है? संविधान दिवस, बातें नहीं कर रहा, कमेंट नहीं देख रहा, संविधान दिवस की अगर बात बताइए, संविधान दिवस जिस दिन भारतीय संविधान बन के तैयार हो जाएगा, जिस दिन हमने संविधान को क्या किया, पारित किया, उस दिन बनाया था आपके संविधान दिवस बनाया था। एक तारीख देता हूं आपको 26 जनवरी और एक तारीख देता हूं आपको 26 नवंबर। एक तारीख दी मैंने 26 जनवरी और एक दी तारीख मैंने 26 जनवरी। तो 26 नवंबर को आता है क्या संविधान दिवस? वेरी गुड, 26 नवंबर को आपके, और 26 नवंबर को ही हम बोलते हैं कानून दिवस या विधि दिवस। और इसी दिन बनाया था आपके नेशनल आपके मिल्क डे। तो नेशनल मिल्क डे की अगर बात की जाए तो किस तारीख को आता है? 26 नवंबर को। ठीक है, एक छोटा सा प्रश्न बताइए मुझे, भारतीय संविधान अलिखित है या लिखित है? भारतीय संविधान अलिखित है या आपके लिखित है? दोस्तों आप कमेंट करिए, भारतीय संविधान लिखित है या अलिखित है? तो एक बात बता बनवारी, किस देश का विश्व का पहला संविधान लिखित था? किस देश का पहला संविधान लिखित था? उसने लिखने का कार्य किया था। वैसे विश्व में संविधान कानून अपनाने वाला पहला देश था अमेरिका। कौन था? सॉरी, ब्रिटेन था। कौन था? लेकिन लिखित संविधान लिखने वाला पहला देश कौन था? यूएसए। कौन था भैया? और हमने जो लिखित संविधान लिया वो किस देश से ग्रहण किया है? और आपसे प्रश्न आ जाए, विश्व का सबसे बड़ा संविधान भी किस देश का है? भारत का। भारत का पहला लिखित किसका है? लेकिन संविधान लागू करने वाला पहला देश ब्रिटेन। 1600 ईस्ट इंडिया कंपनी तब बनी थी। अगले प्रश्न को देखिए क्या दिया गया नेक्स्ट क्वेश्चन को। अच्छा प्रश्न है दोस्तों, संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष कौन थे? अभी पढ़ा है जस्ट मैंने। संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर। अब एक छोटा सा प्रश्न बता दो, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की चार बातें। ये हमारे देश के पहले क्या थे? प्रथम, प्रथम राष्ट्रपति। कौन थे? प्रथम राष्ट्रपति। इनके कार्यकाल की अगर बात करूं तो 1950 से लेकर उन्नीस सौ बासठ तक, 1950 से लेकर 1900, हमारे देश में सर्वाधिक राष्ट्र का यानी कि राष्ट्रपति का सर्वाधिक कार्यकाल, कार्यकाल वाले राष्ट्रपति, सर्वाधिक वाले राष्ट्रपति कौन थे? तो क्या बोलोगे?
कौन थे सर्वाधिक कार्यकाल वाले? ये दिख रहा आपको लगभग कितने साल? बारह वर्षों तक। तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, इसे हम क्या बोलते हैं? भारत का, भारत का अजात शत्रु। अजात, अजात शत्रु किसका उपनाम है? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के द्वारा एक पुस्तक लिखी गई, इंडिया डिवाइडेड। इंडिया डिवाइडेड नामक रचना किसकी है? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की। अगर आपसे मैं प्रश्न पूछ लूं, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को कहां का गांधी बोलते हैं, इसे कहां का गांधी कहा जाता है? तो याद रखना बिहार का गांधी किसे कहा जाता है? बिहार का गांधी। तो आप बोलोगे सर आपके डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को। एक छोटा सा प्रश्न है, प्यारा सा, अगर आपसे कोई बोल दे कि दक्षिण अफ्रीका, दक्षिण अफ्रीका का, दक्षिण अफ्रीका का पहला, पहला अश्वेत, अश्वेत राष्ट्रपति कौन बना था? अश्वेत राष्ट्रपति का नाम बताइए। वेरी गुड दोस्तों, कौन बना था? नेल्सन मंडेला। और इस नेल्सन मंडेला को कहां का गांधी बोलते हैं? दक्षिण अफ्रीका। तो कभी प्रश्न आ जाए दक्षिण अफ्रीका का गांधी कौन कहलाता है? Nelson Mandela. और ब्रिटेन का एक गांधी है, कौन है? मार्टिन लूथर, ठीक है ना, ब्लैक गांधी बोलते हैं लूथर को। किसको बोलते हैं? लूथर को। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार कौन थे? संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार कौन थे दोस्तों? सलाहकार, संवैधानिक सलाहकार अभी बात की थी हमने। तो देखो संवैधानिक सलाहकार की अगर बात करें, एक व्यक्ति आपको याद रखना है B N Rao, B N Rao. तो वो आपके क्या थे? संविधान सभा के ओनली फॉर क्या थे? सलाहकार थे। लेकिन यहां संवैधानिक सलाहकार पूछा गया और याद रखना के एम मुंशी। कौन थे भैया? के एम मुंशी। ये आपका राइट उत्तर हो जाएगा। एक छोटा सा प्रश्न बताइए मुझे आप, भारतीय संविधान आपका बन के तैयार कब हुआ? यानी कि तैयार कब हुआ था संविधान? तैयार संविधान की अगर मैं बात करूं तो कमेंट करके बताओगे सारे विद्यार्थी। अगले प्रश्न को देखिए क्या दिया गया, नीति आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? नीति आयोग का अध्यक्ष कौन होता है दोस्तों? अच्छा प्रश्न है, एक छोटा प्रश्न बताना। नीति आयोग की स्थापना कब हुई? नीति आयोग की स्थापना, स्थापना बता दो। एक जनवरी दो हजार पंद्रह, एक जनवरी दो हजार पंद्रह को। नीति आयोग में अभी तक आपके अध्यक्ष कितने रह चुके हैं? अध्यक्ष की अगर मैं बात करूं तो अभी तक अध्यक्ष एक ही रह चुका है। उस व्यक्ति का नाम क्या है? नरेंद्र मोदी। क्या नाम है? नरेंद्र मोदी। तो नरेंद्र मोदी आपको ध्यान देना है। उसके बाद ध्यान रखना, नीति आयोग के अंदर इसका प्रथम, प्रथम उपाध्यक्ष कौन था? उपाध्यक्ष, पहला उपाध्यक्ष तो अरविंद, अर, अरविंद पन, अरविंद पनगड़िया, पनगड़िया, अरविंद पन, पनगड़िया, जो हमारे सोलहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष बनेंगे 2025 के बाद। सोलहवें वित्त आयोग के क्या बनेंगे? अध्यक्ष बनेंगे। एक बात तो याद रखना, हमारे नीति आयोग के प्रथम आपके क्या थे? सीईओ, जो कार्यकारी अधिकारी होते सीईओ। तो याद रखना सिंधु, श्री, सिंधु श्री खुल्लर, खुल्लर नाम करके एक व्यक्ति था, ये आपका क्या था? सीईओ था। लेकिन वर्तमान में अगर पूछ ले आपसे नीति आयोग का अध्यक्ष कौन है, तो आपका राइट उत्तर क्या हो जाएगा? प्रधानमंत्री। और प्रधानमंत्री अभी कौन है? नरेंद्र मोदी। अब एक बात बताइए, नीति आयोग जो है ये किसकी जगह आया, इसने किसकी जगह ली भैया? तो आप बोलोगे सर योजना आयोग की। योजना आयोग का, योजना आयोग का पहला, योजना आयोग का प्रथम अध्यक्ष कौन था? प्रथम अध्यक्ष। तो योजना आयोग का जो पहला अध्यक्ष था वो कौन था ये बताना है। योजना आयोग का पहला अध्यक्ष, योजना आयोग का पहला अध्यक्ष बताइए फटाफट। योजना आयोग का पहला उपाध्यक्ष कौन था? उपाध्यक्ष की अगर बात करूं, हमारे देश का पहला प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू हमारे योजना आयोग का पहला अध्यक्ष था। लेकिन हमारे योजना आयोग का पहला उपाध्यक्ष जो था, प्रथम की अगर मैं बात करूं तो गुलजारी, गुल, गुलजारी, गुलजारी लाल, लाल नंदा, नंदा। शिवनाथ एक बात बता, योजना आयोग 1950 में बना था या 1952 में बना था या 1951 में? 1950 में। और योजना आयोग क्या करवाता था पहले? पंचवर्षीय योजनाएं। और पंचवर्षीय योजनाएं दीपक कुल कितनी हुई हैं? पंचवर्षीय योजनाएं टोटल कितनी हुई हैं? अब नहीं होती ना ये, अब क्या चलता है आपके? नीति आयोग किस वर्ष आया बनवारी? 2015 को, 2015 को दोस्तों, ठीक है। अगले प्रश्न पे देखिए भाई, चैट सेक्शन को बहुत टाइम पड़ा है, सिलेबस जरूरी है दोस्तों। अगले प्रश्न को देखिए क्या दिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन को फटाफट से। भारतीय संविधान सभा की प्रारूप समिति, इसे एक बोला था आपके मसौदा समिति, इसे ही बोलते हैं आपके ड्राफ्ट, ड्राफ्ट कमेटी। क्या बोलते हैं? कमेटी। तो ड्राफ्ट कमेटी, मसौदा समिति, और इसे ही बोला था आपके पांडु, पांडु लेखन, पांडु लेखन समिति। तो ड्राफ्ट कमेटी, प्रारूप समिति और पांडु लेखन समिति एक ही नाम है। इसका मतलब क्या है? हमारे देश के संविधान को क्या करना, संविधान को तैयार करना, संविधान को क्या करना, तैयार करना। और ये तैयार करने का जिम्मा उठाया था एक प्लस छह, यानी कि टोटल कितने व्यक्तियों के द्वारा? सात। अब आपको ये पता चल गया कि प्रारूप समिति में कितने मेंबर थे? सात। कितने मेंबर थे? सात। एक था अध्यक्ष, एक क्या था? अध्यक्ष, और बाकी थे अन्य सदस्य, अन्य सदस्य। टोटल मेंबर कितने? सात। इस प्रारूप समिति की नींव रखी गई थी उनतीस अगस्त, उनतीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को दोस्तों। और उसके लीडर किसे बनाए गए? बी आर अंबेडकर को। किसे बनाए गए भैया? B R Ambedkar. तो प्रारूप समिति का अध्यक्ष कौन बनता है? Doctor B R Ambedkar. आपको ध्यान देना। इस प्रश्न का राइट उत्तर क्या हो जाएगा आपके सामने? ऑप्शन संख्या सी बिल्कुल राइट हो जाएगा इसका। क्या हो गया? कोई नहीं, क्वेश्चन तो दोबारा पूछ लेगा जिसको पूछना होगा तो। तू बड़ा कमेंट पे ध्यान दे रहा है, नहीं तो पढ़ाई पे ध्यान दे लो।
यहां तक कोई दिक्कत नहीं है ना। अब एक छोटी सी बात बताओ मुझे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को कहां का गांधी बोलते हैं, कहां का गांधी कहलाता है? हमारे देश का पहला उपराष्ट्रपति था या राष्ट्रपति था? हमारे देश का दूसरा राष्ट्रपति कौन बना? दूसरा राष्ट्रपति अभी बताया था, जिसकी जयंती पर टीचर्स डे आता है, सर्वपल्ली राधाकृष्णन। अगले प्रश्न को देखें दोस्तों, क्या दिया नेक्स्ट क्वेश्चन। किसी भी राज्य विधानसभा में सदस्यों की संख्या कम से कम कितनी होनी चाहिए? अब आपके पास ये प्रश्न आ जाएगा कितने राज्यों में विधानसभा लगती है दोस्तों, विधानसभा वाले राज्य कितने, विधानसभा, विधानसभा वाले राज्य, विधानसभा बोला है, विधानसभा आपके 28 प्लस में 3 आपके टोटल कितने राज्य क्षेत्रों में है? 31। 28 राज्यों में है। विधानसभा का मतलब होता है निम्न सदन। जैसे आपके विधानसभा कितने सीटें? 200 सीटें। हरियाणा में 90 सीटें, कितनी है भैया? तो किसी राज्य में विधानसभा बनेगी तो कम से कम कितनी सीटों की बनेगी भैया? लेकिन कई ऐसे राज्य जहां विधानसभा सीटें कम है, जैसे एग्जांपल फॉर आपके सिक्किम। सिक्किम में जो विधानसभा है उनकी सीटें कितनी आपके? ओनली फॉर 40। कितनी है? अभी विधानसभा जो व्यक्ति बनता है उसे हम विधायक बोलते हैं। क्या बोलते हैं? विधायक। अगर कोई महिला, महिला बनेगी उसको हम क्या बोलेंगे? विधायिका। विधायिका क्या बोलेंगे? या अंग्रेजी में इसे बोलते हैं एमएलए। क्या बोलते हैं? अब एमएलए बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी चाहिए? 25 वर्ष। एमएलए काम करेगा तो आपके कितने वर्ष के लिए काम करेगा? 5 वर्ष के लिए। कितने वर्ष के लिए? और याद रखना किसी भी राज्य में आपको विधानसभा गठित करनी है तो कम से कम सीटें कितनी होनी चाहिए? और एक ऐसा कौन सा राज्य जहां विधानसभा सीटें 60 से कम है दोस्तों, तो आप क्या बोलोगे? सिक्किम में। क्या बोलोगे भैया? सॉरी, सिक्किम में 32 है, गोवा करना भैया आपके 32 सिक्किम करना, गोवा याद रखना आपका, गोवा में कितनी सीटें हैं भैया? 40 सीटें। तो ऐसे कौन से राज्य है जहां पर आपके विधानसभा सीटें सबसे कम है? तो आप बोलोगे एक तो सिक्किम और एक आपके। अब आपसे प्रश्न आता है सर एक विधानसभा होती है तो एक किसी राज्यों में हमने ये भी तो सुना है विधान परिषद। अब आपकी बात सही है राहुल, विधान परिषद शिवनाथ राहुल तेरी बात बिल्कुल ठीक है। कितने राज्यों में? 6 राज्यों की अगर मैं बात करूं तो एक राज्य आपको याद रखना है यूपी, यूपी के बाद में महाराष्ट्र, महाराष्ट्र के बाद में आपका कर्नाटक, और कर्नाटक के बाद में आपका बिहार, और बिहार के अगर बाद की बात की जाए तो याद रखना आपके तेलंगाना, सॉरी आंध्र प्रदेश, कौन सा भैया? और फिर आएगा आपके तेलंगाना। अब आप बोलो गुरुजी हमने तो कई किताबों में इसको 7 पढ़ रखा है, क्या पढ़ रखा है? आपकी बात बिल्कुल ठीक है, 7 पढ़ा है, लेकिन एक टाइम पर थी वो 7वीं, और वो कौन सी थी भैया? जम्मू एंड कश्मीर। और जम्मू एंड कश्मीर से जब राज्य का दर्जा हटा तो ये आपके विधान परिषद का भी जो प्रावधान था ये भी हटा दिया। उपराष्ट्रपति को उसके पद से हटाने का प्रस्ताव कहां से शुरू किया जाता है? देखो उपराष्ट्रपति को पद से हटाने का प्रस्ताव कहां से शुरू करेगा? लाला उपराष्ट्रपति मेरे घर पे झाड़ू निकालता है, कहां निकालता है? मेरे घर पे झाड़ू निकालता है, पड़ोसियों के तो वो कभी कभार जाता है, जाता ही नहीं है, उसको तो कोई मतलब ही नहीं, तो मैं निकालूंगा। यानी कि वो काम कहां करता है?
उपराष्ट्रपति राज्यसभा का क्या होता है? पदेन सभापति होता है, तो राज्यसभा द्वारा उसका प्रस्ताव तैयार किया जाता है। लोकसभा के द्वारा तो उसको सहमति चाहिए। क्या चाहिए दोस्तों? सहमति चाहिए, ठीक है ना। तो मेन मुद्दा किसके ऊपर टिका हुआ है? राज्यसभा। क्या टिका हुआ है? Rajya Sabha. Member of legislative assembly कहा जाता है, लेजिस्लेटिव असेंबली, ठीक है। अगले प्रश्न को देखिए क्या दिया गया है, नेक्स्ट क्वेश्चन को। भारत के उच्चतम न्यायालय की प्रथम महिला न्यायाधीश कौन थी? उच्चतम न्यायालय का मतलब समझो पहले तो, देखो उच्चतम न्यायालय का मतलब होता है सुप्रीम कोर्ट, यानी कि सर्वोच्च न्यायालय, सर्वोच्च, सर्वोच्च न्यायालय। अब एक बात बताइए, सर्वोच्च जो न्यायालय है आपका, इसे हम क्या बोलते हैं? सुप्रीम कोर्ट बोलते हैं। अब सुप्रीम कोर्ट है कहां पे? दिल्ली में। अब सुप्रीम कोर्ट में कितने जज काम करते हैं, काम कर सकते हैं वर्तमान में आपके टोटल एक प्लस पच्चीस, टोटल छब्बीस काम कर रहे हैं, लेकिन टोटल आपके वन प्लस तैंतीस, तो कितने संख्या हो सकती है? चौंतीस। सुप्रीम कोर्ट में जजों की संख्या कभी प्रश्न आए तो कितना बोलोगे? चौंतीस। कितना बोलोगे? चौंतीस। सुप्रीम कोर्ट के अंदर आपका मुख्य न्यायाधीश कौन है आज वर्तमान में? मुख्य न्यायाधीश, न्यायाधीश, मुख्य न्यायाधीश वर्तमान में कौन है ये बता दो, जो पचासवें नंबर का है दोस्तों, पचासवें नंबर का, ठीक है ना। डी वाई, डी वाई चंद्र, चंद्रचूड़, ठीक है ना। वाई डी चंद्रचूड़ का ये पुत्र है, दसव धनंजय यशवंत चंद्रचूड़ इसका पूरा नाम आता है, पचासवें नंबर के बने हैं ये। सुप्रीम कोर्ट के अंदर अभी तक हमारी ओनली फॉर कैसी महिला न्यायाधीश बनी है, ना कि मुख्य न्यायाधीश। कभी प्रश्न आ जाए क्या कोई महिला मुख्य न्यायाधीश बनी है सुप्रीम कोर्ट में, तो सुप्रीम कोर्ट में नहीं बनी। और ये जो बनी है दोस्तों, ये कौन बनी है? मीरा साहिब फातिमा बीबी, 1989 में ये सुप्रीम कोर्ट की न्यायाधीश बनी है दोस्तों। और अभी तक याद रखना, महिला वर्ग में देखा जाए, महिला वर्ग में देखा जाए तो सुप्रीम कोर्ट में जाने वाली तो टोटल कितनी महिलाएं, इन 11 में से वर्तमान में जो अभी महिलाएं काम कर रही हैं, वर्तमान में कितनी महिलाएं अभी सेवाएं दे रही हैं? तीन महिलाएं। एक छोटा सा प्रश्न बता दो, अगर सुप्रीम कोर्ट में आपको न्यायाधीश बना दिया जाता है तो सुप्रीम कोर्ट में कोई व्यक्ति न्यायाधीश बन गया तो उसकी सेवानिवृत्ति कितनी होती है? सेवानिवृत्ति अपनी आयु का, एज का, तो याद रखना पैंसठ वर्ष। कितना होता है? पैंसठ वर्ष। और अगर प्रश्न आ जाए सुप्रीम कोर्ट कहां पर है, सुप्रीम कोर्ट कहां पर है, तो आप क्या बोलोगे? दिल्ली। सुप्रीम कोर्ट एक है या दो है? एक ही है। जबकि हाई कोर्ट की अगर मैं बात करूं, हाई कोर्ट कितने आपके, हाई कोर्ट की अगर बात करूं तो पच्चीस। कितने हाई कोर्ट है? तो राज्यों के होते हैं हाई कोर्ट है, एक राज्य या एक राज्य से अधिक हाई कोर्ट हो सकते हैं आपके दोस्तों, ठीक है। सेशन को भाई ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। अब एक छोटा सा प्रश्न बता दो मुझे, किसी भी राज्य में, किसी भी राज्य में या उच्च न्यायालय में पहली बनने वाली मुख्य न्यायाधीश कौन थी? प्रश्न क्या मिलेगा? हाई कोर्ट, हाई कोर्ट में पहली, पहली मुख्य, मुख्य न्याय, न्यायाधीश धीश महिला, रुक जाओ रे, महिला महिला न्यायाधीश, महिला। अब ये बताना है, सुप्रीम कोर्ट के अंदर नहीं, हाई कोर्ट के अंदर मुख्य न्यायाधीश पहली महिला, प्रथम की बात कर रहा हूं, पहली मुख्य महिला। और अगर आपसे बोल दे सुप्रीम कोर्ट में ओनली फॉर न्यायाधीश, न्यायाधीश बनने वाली, न्यायाधीश बनने वाली पहली महिला, किसी भी हाई कोर्ट के अंदर पहली महिला की अगर बात आ जाए, ओनली फॉर क्या बन रही है? न्यायाधीश। एक है मुख्य न्यायाधीश और एक होता है अन्य न्यायाधीश। तो अन्य न्यायाधीश को न्यायाधीश बोलते हैं, जज बोलते हैं, जस्टिस बोलते हैं। तो पहली जो महिला बनी थी आपके मुख्य न्यायाधीश, उसका नाम आता है लीला सेठ। क्या नाम आता है? और ये लीला सेठ कहां पर आपके मुख्य न्यायाधीश बनी थी? हिमाचल प्रदेश में। लेकिन ओनली फॉर जो न्यायाधीश बनी थी उसका नाम आता है अन्ना, अन्ना चांडी, अन्ना चांडी। और ये अन्ना चांडी ने जो सेवा दी थी, ये कहां पे सेवा दी भैया? केरल में। कहां पे दी थी भैया? केरल में। एक छोटा सा प्रश्न बता दो, अगर आप हाई कोर्ट के क्या बन जाते हो, जज बन जाते हो, तो आपकी एज के अनुसार आपको कब सेवानिवृत्ति लेनी पड़ेगी? सेवानिवृत्ति। तो सुप्रीम कोर्ट नहीं पूछा मैंने, यहां पे हाई कोर्ट बोला है, तो कम कर देना बासठ। कितना होता है? और सुप्रीम कोर्ट में सेवानिवृत्ति कितने वर्ष की होती है? पैंसठ वर्ष की। अब एक छोटा सा प्रश्न बताइए, हमारे देश की पहली महिला मुख्यमंत्री कौन बनी थी? जितने विद्यार्थी लाइव देख रहे हैं, हमारे देश की पहली महिला मुख्यमंत्री कौन बनी थी दोस्तों? हम्म, मैंने तो मुख्यमंत्री बोला है। हाँ, तो देश में किसी राज्य में मुख्यमंत्री बनेगी तो उसका नाम मुख्यमंत्री ही चलेगा। और तुझे पता है मुख्यमंत्री राज्य में होता है, देश में नहीं होता, तो समझ जाए। यहाँ पे यूपी की बनी थी, पर नाम क्या है वो बताइए, नाम बताइए सारे विद्यार्थी। नहीं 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 नहीं, ऐसे काम नहीं चलेगा। ऑप्शन देख रहा हूं चैट सेक्शन में कितने क्या बताओगे आप लोग। ऑप्शन है सरोजनी नायडू, बछेंद्री पाल, लीला सेठ और सुचेता कृपलानी। सुचेता कृपलानी किसी राज्य के हाई सॉरी किसी राज्य में पहली महिला आपके मुख्यमंत्री के पद पे आई थी। और पहली महिला हमारे देश की प्रधानमंत्री बोलूं तो वेरी गुड, ठीक। अगले प्रश्न को देखिए क्या दिया गया। अच्छा प्रश्न है दोस्तों, ईवीएम, ईवीएम एक क्या होती है भैया? आपके चुनाव से रिलेटेड है। क्या भैया? चुनाव से। इसका प्रयोग किया था आपके उन्नीस सौ बयासी में, उन्नीस सौ बयासी में, फिर इसका प्रयोग हुआ उन्नीस सौ छियानवे में, फिर इसका प्रयोग हुआ दो हज़ार चार में। अब कंटिन्यू चलता आ रहा है, कोई बड़ी बात नहीं। अगर प्रश्न आ जाए ईवीएम मशीन किस लिए की जाती है? वोट की गिनती करने के लिए, वोटों को डलवाने के लिए, पर्ची का झमेला खत्म करने के लिए। डिजिटल है ये, यानी कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन। उत्तर संख्या आपके डी ऑप्शन राइट। ईवीएम का प्रयोग सबसे पहले कब किया गया? उन्नीस सौ, और ये किसके चुनाव में किया गया? केरल के चुनाव में। कहां किया गया ये? केरल के चुनाव में। लेकिन किसी राज्य में, पूर्ण राज्य में ये चुनाव हुए तो याद रखना आपके गोवा में। और कौन से चुनाव थे ये? विधानसभा के। कौन से चुनाव थे? लेकिन हमारे देश में पहली बार लोकसभा के चुनाव में ईवीएम का उपयोग कब किया गया? दो हज़ार चार में। कब किया गया दोस्तों? दो हज़ार चार में भाई साहब।
सेशन को शेयर बहुत कम करते हो दोस्तों आप। चलो अगले प्रश्न को देखिए क्या दिया गया। नेक्स्ट प्रश्न को, संविधान सभा द्वारा अंतिम रूप से पारित संविधान में कुल कितने अनुच्छेद और अनुसूचियां थी? जिस दिन हमारा संविधान, संविधान लागू हुआ था, हमारा संविधान लागू हुआ था 26 जनवरी आपके 1950 को, और उस दिन आपके क्या हुए थे भैया, क्या चीज, 26 जनवरी 1950 को आपका संविधान लागू हुआ, तो हमारे संविधान में अनुसूचियां कितनी थी और अनु, अनुच्छेद कितने थे, ये दोनों बताने। अनुसूचियां तो थी सर 8 और अनुच्छेद थे 395। लेकिन गुरुजी वर्तमान में अनुच्छेद तो सेम है 395, लेकिन अनुसूचियां अब कितनी हो चुकी है वर्तमान में, 12 हो चुकी है। एक ये प्रश्न याद रखना, भारतीय संविधान लागू कब होता है दोस्तों, लेकिन भारतीय संविधान पारित कब हुआ था? पारित 26 नवंबर 1949। और याद रखना उस दिन हमारे देश में कुल 15 अनुच्छेद लागू किए गए थे। कितने? अगर प्रश्न आ जाए जिस दिन भारतीय संविधान बन के तैयार हुआ तो कितने अनुच्छेदों को लागू किया गया? 15। बाकी शेष लागू कब हुए थे आपके? 26 जनवरी 1950 को। अब हम एक बात पढ़ते हैं गुरुजी, आज हमने आर्टिकल 21 पढ़ा, आज हमने आर्टिकल 21 ए पढ़ा, आज आर्टिकल सर हमने 51 पढ़ा, आर्टिकल 51 क्या पढ़े। सर इनमें आर्टिकल कौन से? आर्टिकल तो दोनों ऊपर वाले हैं। आर्टिकल कितने हैं? ये दोनों ऊपर वाले। ये जो आर्टिकल है ये आर्टिकल नहीं है, ये सब आर्टिकल है। सब आर्टिकल का मतलब होता है उप अनुच्छेद। क्या होता है? यानी कि जिसका है छोटा अनुच्छेद, 21 का ये क्या है? उप अनुच्छेद है। अगर इन सभी को जोड़ लूं तो वर्तमान में आपके ये लगभग आपको 480 प्लस आर्टिकल मिलेंगे। अगर वर्तमान में हमारे अनुच्छेदों की संख्या कितनी है, अनुच्छेदों की संख्या, अनुच्छेदों की, तब बताना है 480 प्लस। अनुच्छेद कितने हैं? 395। ये दो प्रश्न थोड़े से पजल करते हैं, हमेशा गलत होते हैं बच्चों के प्रश्न। अगले प्रश्न में देखिए क्या दिया गया, नेक्स्ट प्रश्न फटाफट से। संपूर्ण भारतीय संविधान के निर्माण में, संपूर्ण संविधान के निर्माण में संविधान सभा को कितना समय लगा? अगर मैं प्रश्न पूछ लूं, अब एक बात बता दो, ये समय कब से लेकर कब तक? अगर किसी बालक ने, अगर किसी बालक ने ये प्रश्न बता दिया तो मेरी तरफ से उसे 501 रुपए अभी भेंट राशि। मैंने क्या बोला है, ये समय कब से लेकर, कब से लेकर कब तक, ऑप्शन नहीं है। 500 रुपए इनाम है, 501 रुपए भेंट राशि है। जिसने समय बता दिया, पढ़ने वाले ही विद्यार्थी बता सकते हैं, बिल्कुल सरल भाषा से, स्टिक भाषा से, बिल्कुल कोई टेंशन नहीं, फ्री माइंड।
देखो, संविधान बनाने के लिए पहली मीटिंग कब हुई, पहली बैठक कब हुई दोस्तों? वेरी गुड, 9 दिसंबर 1946 को। और जब हमारे बी आर अंबेडकर ने बोलिया संविधान बनके तैयार हो गया, उसने अडोप्ट कर लिया, पारित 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 कर लिया 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। थोड़ी देर पहले यहां लिखा था पारित कब किया गया, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास। इसके बीच में जो लगा समय है वो कितना है? 2 वर्ष 11 माह और आपके 18 दिन और 2 घंटे का समय लगता है। और याद रखना हमारे संविधान की जो पुस्तक बनी है उसका वजन याद रखना 3.75 केजी। और ये वर्तमान में दिल्ली के संसद भवन में है। दिल्ली के कहां ये संसद भवन के अंदर है और हीलियम का बॉक्स है। किसका बॉक्स है? हीलियम गैस के बॉक्स में रखी गई है। हमारे संविधान में याद रखना लगभग 64 लाख रुपए का खर्चा है। कितने लाख का? अब ये आप बोलोगे सर किस चीज का खर्चा है? उन्होंने चाय पियो, इंक घसाइयो, पेज लगाओ, ये इस प्रकार का खर्चा है, ये आपको ध्यान देना है। पीली होगी भाई, अब पता नहीं आगे कहीं विदेश गए हो घूमने, कोई चीज देखने गए हो। अगले प्रश्न को देखिए फटाफट से। भारतीय संविधान लागू कब हुआ? बताने की जरूरत भी नहीं है, 26 जनवरी 1950 को। लेकिन 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान पारित हुआ था। क्या हुआ था? पारित, या इसको बोल सकते हो अपनाया, अपनाया। क्या किया गया? अपनाया। या बोल सकते हो इसे अधिकृत किया गया, अधिकृत। क्या किया गया? अधिकृत किया गया। यह आपको ध्यान देना है। कर लोगे यहां तक, कोई दिक्कत नहीं है। अब एक छोटी सी बात बता दो, भारतीय संविधान जब लागू किया गया था दोस्तों, तो आपके देश का पीएम कौन था? वेरी गुड, पंडित जवाहरलाल नेहरू शिवनाथ की राइट उत्तर। 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को हमारे देश का पहला प्रधानमंत्री कौन बना? और ये रहता आपके मई, मई 22 मई 1964 तक, क्योंकि उस दिन इसका जीवन का लास्ट दिन था। तो कार्यकाल के दौरान मरने वाला देश का पहला प्रधानमंत्री कौन था? पंडित जवाहरलाल नेहरू। अगले प्रश्न को देखिए दोस्तों, क्या दिया गया नेक्स्ट क्वेश्चन को फटाफट से। भारतीय संविधान, भारतीय संविधान सभा में महिला सदस्य कितनी थी? अभी पढ़ा था हमने। ये कह रहा है 12, कोई कह रहा है 15। थोड़ी देर पहले प्रश्न पढ़ा है, भूल गया बनवारी। ऐसे काम थोड़ा चलेगा लाला, ते तो कोई फायदा नहीं है फिर पेपर देने का। तो तू पढ़ के जाएगा एग्जाम हॉल में फिर भूल जाएगा। हाँ 15। कितनी महिलाएं थी भैया? 15। तो इसका राइट उत्तर क्या होगा? ऑप्शन संख्या आपके डी। लेकिन जब संविधान क्या किया गया? लागू किया गया। क्या किया गया? लागू किया गया। तो लागू के समय याद रखना हमारी संविधान सभा में टोटल महिलाओं की संख्या कितनी थी? 10। कई किताबें इसको कितनी बताएंगी भैया? 12 ही बताएंगे। अगले प्रश्न को देखिए दोस्तों, 12 10 नहीं पढ़ना, 15 याद रखना बस। संविधान सभा के किस भाग को उसकी आत्मा कहा जाता है?
अब भी सोच लो। देखो किस भाग को संविधान की आत्मा कहा जाता है दोस्तों? देखो भाग मिले किस वस्तु को कहा जाता है, वस्तु भी नाम मिल सकता है, या किस चीज को, चीज को कहा जाता है, या हमारे संविधान की आत्मा किसको बोलते हैं, तब भी आपका राइट उत्तर क्या रहेगा? प्रस्तावना। लेकिन अगर प्रश्न आ जाए कि संविधान की आत्मा किस भाग संख्या, भाग संख्या को, को डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने क्या बोला है, संविधान की आत्मा, तब याद रखना भाग संख्या तीन। और यानी कि किसको बोला है, और मौलिक अधिकार के कौन से अनुच्छेद को बोला है, और यह बात किसने बोली है? लेकिन डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने यहां प्रश्न में तो कोई बात ही नहीं है। तो संविधान का हृदय, संविधान की आत्मा, ये किसे कहा जाता है? बस army का एक ही प्रश्न फेवरेट है प्रस्तावना का। हमारी प्रस्तावना में कितनी बार संशोधन हुए, कितनी, कितनी बार संशोधन, कितने, कितने बार संशोधन किए गए? बार संशोधन का मतलब होता है कोई चीज को जोड़ना या कोई चीज को हटाना। एक बार, कितनी बार? और वह संशोधन बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में कब किया गया? और कितने शब्द जोड़े गए? शब्द की अगर मैं बात करूं, शब्द जोड़े गए तीन। कितने शब्द जोड़े गए? तीन। एक पंथ निरपेक्ष, पंथ निरपेक्ष, इस पंथ निरपेक्ष को बोल सकते हैं धर्म निरपेक्ष। क्या बोल सकते हैं? जिस किसी देश का कोई धर्म मुख्य धर्म नहीं होता, सारे धर्म, धर्म को क्या करता है, एक समान रखता है। और एक शब्द जोड़ा गया समाज, समाजवादी, ये इंपॉर्टेंट लाइन है तब बता रहा हूं। और एक जोड़ा गया आपके अखंडता। क्या जोड़ा गया? अखंडता। अखंडता का मतलब होता है हमारे संविधान को कोई हानि नहीं पहुंचाएगा, उसे बनाए रखना है। समाजवादी और आपके पंथ निरपेक्ष रख लोगे। कितने शब्द जोड़े गए? तीन शब्द। ये तीन शब्द किस वर्ष जोड़े गए? उन्नीस सौ छिहत्तर। हमारे संविधान में प्रस्तावना में कितनी बार संशोधन हुआ है? उस संशोधन का नाम पूछे तो अब एक छोटा सा प्रश्न बता दो, हमारे देश के अंदर जो संविधान है, ये संविधान सबसे बड़ी चीज है, क्योंकि जब आप संविधान पढ़ते हो तो सबसे पहले क्या पढ़ोगे? वो प्रस्तावना के अंदर सबसे बड़े कौन है? हम, हम भारत की जनता, ऐसी बात लिखी गई है ना, हम भारत की जनता, ठीक है ना, भारत के लोग, तो जनता लोगों के बारे में बताया गया है। अब एक बात बताइए, प्रस्तावना को कहां से लिया गया, कहां से लिया गया? तो याद रखना प्रस्तावना को लिया गया यूएसए से। वेरी गुड। अब लेकिन प्रस्तावना में जो लिखने की भाषा है ना दोस्तों, किस प्रकार उसको सजाया गया, तो वो याद रखना आपके ऑस्ट्रेलिया से। कहां से? ऑस्ट्रेलिया। दो बातें आ गई, प्रस्तावना की लैंग्वेज कहां से ली गई है, लेकिन प्रस्तावना की, प्रस्तावना को कहां से लिया गया? अमेरिका से। अब एक छोटा सा प्रश्न बता दो, हमारी प्रस्तावना को क्या कहा जाता है संविधान की? ये बात बी आर अंबेडकर ने बोली है या नहीं बोली है? कहां बोली है? पागल हो रहा है यार, कहां बोली है यार?
भाग संख्या तीन को बी आर अंबेडकर ने संविधान की आत्मा बोली है, ये तो अलग बात बताइए। हाँ, संविधान की आत्मा प्रस्तावना है, ये बात बोलिए Thakur, Thakur Bhargava, very good, Bhargava Das. ऐसे पढ़ा करो इस बच्चे को याद है ये, इस प्रकार का दिमाग बना ले बनवारी, अभी पढ़ाए भूल गया तू, ये पेपर करेगा, ये देख लिए तो पेपर करेगा, तू रह जाएगा। और दीपक तू भी भूल रहा है थोड़ा थोड़ा। तो ठाकुर भार्गव दास ने संविधान की प्रस्तावना को क्या बताया? आत्मा। जबकि मौलिक अधिकार को संविधान की आत्मा किसने बोला है? अगर प्रश्न में प्रस्तावना शब्द ना हो तब राइट किसको करोगे? बस दो ही बातों को संविधान की आत्मा कहा गया। सीधा प्रश्न आ जाए संविधान की आत्मा क्या है, तो पहली बात किसके ऊपर टिक लगाना है? अगले प्रश्न को देखिए क्या दिए गए। भारत एक क्या है? वेरी गुड, भारत एक धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र है, क्योंकि भारत का कोई विशेष धर्म नहीं है। क्या नहीं है? विशेष धर्म नहीं है। सुरेश नाम करके एक बालक बताएगा, सुरेश धर्मनिरपेक्ष को भारतीय संविधान में कब शामिल किया गया था? हमारे संविधान में ये बात कब उठाई गई? ये एक धर्मनिरपेक्ष होना चाहिए, हिंदू राष्ट्र नहीं होना चाहिए। पहले जो बटे थे वो मुस्लिम और हिंदुता की एकता के कारण बटे थे, क्योंकि मुस्लिम व्यक्ति कहां चले गए थे? पाकिस्तान में, और हिंदू व्यक्ति कहां पे आगमन करने लग गए? भारत में। तब हमारे भारत में भी कुछ हिंदू व्यक्ति मुस्लिम व्यक्ति थे, तो इनकी भेदभावना को दूर ना हो तो इसलिए ठेस ना पूछे तो भारत को एक धर्मनिरपेक्ष बना दिया। सारे धर्म, धर्म के लोग क्या होंगे? एक समान। हमारे देश का कोई विशेष धर्म नहीं है, सबको हम जितना सम्मान देते हैं जितना दूसरे को देते हैं। तो धर्मनिरपेक्ष अभी तो बताया था यार उन्नीस सौ पूरा लिखियो सुरेश, ध्यान दे यार। अगले प्रश्न को देख क्या दिया गया, नेक्स्ट प्रश्न, भारत का संविधान पूर्ण रूप से तैयार हुआ, कोई नहीं बोलेगा, दीपक बोलेगा बस। हाँ वेरी गुड, पूर्ण रूप से क्या हो गया? तैयार हो गया। अब तैयार हो गया तो इसे अब क्या करना पड़ेगा? अब कई बार आता है गुरुजी इसे दो महीने का वेट क्यों करवाया, बनके तो तैयार हो गया था आपके छब्बीस जनवरी को, लेकिन संविधान सभा ने बोला था कि हमने देश का पहला स्वतंत्रता दिवस उन्नीस सौ तीस में हमने आजादी बनाई थी, किस तारीख को? छब्बीस जनवरी को। क्यों ना हम उस छब्बीस जनवरी के दिन इसको क्या कर देते हैं, इसलिए इसको क्या कर दिया, लागू। अब एक छोटा प्रश्न बता दो, जब भारतीय संविधान लागू हुआ तो हमारा देश कैसा देश बना? तो याद रखना हमारा देश बना था गणतंत्र। और हमारा देश धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र किस वर्ष बना? उन्नीस सौ छिहत्तर। तो इस प्रश्न का राइट उत्तर छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। अगले प्रश्न को देखिए दोस्तों क्या दिया गया, अच्छा प्रश्न है। विश्व का सबसे बड़ा लिखित संविधान कौन सा है? देखो विश्व का सबसे बड़ा कठोर लचीला संविधान बोले तो किस देश का बताओगे आप? भारत का। किसका बताओगे? अगर प्रश्न आ जाए विश्व का पहला लिखित संविधान, कोई नहीं बोलेगा, ये बोलेगा पीछे पीछे वाला लड़का संदीप बोलेगा। विश्व का पहला लिखित संविधान किस देश का है संदीप?
यूएसए का। विश्व का पहला, विश्व का प्रथम, प्रथम लिखित संविधान, लिखित है संविधान, तो ये किस देश का है भैया? संविधान है यूएसए का, यूएसए का, ठीक है। अब एक छोटा सा प्रश्न बताइए, यूएसए का संविधान, भारत का संविधान, हमने भारत का संविधान यूएसए से लिया या नहीं लिया? बिल्कुल लिया। हमारा संविधान लिखित है या अलिखित है? ये बात हमने कहां से ग्रहण की है? हमारे देश का सर्वोच्च क्या है? हमारे देश का सर्वोच्च बता दो क्या है? सर्वोच्च हमारे देश का सर्वोच्च है भैया आपके संविधान। क्या है? संविधान। राष्ट्रपति तो प्रथम नागरिक आपके भैया। सर्वोच्च क्या है हमारे देश में? सबसे बड़ा क्या कानून है? कानून से बड़ी कोई चीज ही नहीं है हमारे देश में। संविधान का रक्षक कौन है? संविधान की रक... संविधान का रक्षक कौन है? सुप्रीम कोर्ट। ऐसी कौन है? सुप्रीम कोर्ट है। <laughs> कितना ले रहे हो तुम? अगले प्रश्न को देखिए, भारतीय संविधान का अभिभावक कौन होता है? अभिभावक का मतलब होता है उसके पालन पोषण रक्षा, उसको चोट लग गई तो उसको पट्टी करेगा। अभी तो बताया था रक्षक, अनुरक्षक। थोड़े से कमेंट पढ़ लेते हैं। नीलम यादव हमारे बीच में इमोजी टाइप में आते हुए बड़े हैप्पी लग रहे हो नीलम यादव। उसके ऊपर कैलाश नाम करके क्या करिस करिश्मा कह रहे हैं कि सर सी उत्तर, और फिर साथ में हार्ट का सिंबल भी इन्होंने सेंड किया। एक बार देखना आप लाइव कितने हो, और प्लस में लाइक देखना एक बार आप। ये थोड़ी है कि आपके कमेंट नहीं पड़ता तो कोई नाराजगी है भाई, इस चीज पे ध्यान दे रहा हूं क्योंकि कमेंट बाद में अपने आप हो जाएंगे ऑटोमेटिक। जब पेपर में ये प्रश्न आ जाएगा तो आप बड़े खुश हो जाओगे, गुरुजी ने प्रश्न कराया और आ गया पेपर में। तो संविधान का अभि अभिभावक कौन होता है? तो आप बोलोगे सर सुप्रीम कोर्ट। कौन होता है? अब एक बात बताइए, हमारे सुप्रीम कोर्ट की स्थापना कब की गई? स्थापना अगर कोई इस प्रश्न का उत्तर बताता है उसे एक सौ एक रुपए अभी भेंट राशि की जाएगी। कोई भी गूगल का सहारा नहीं लेगा, कोई भी गूगल मैडम का सहारा नहीं लेगा। सर्वोच्च न्यायालय शिवनाथ कोशिश करते हुए और ये सौ रुपए की ओर कूंज करते हुए सुप्रीम कोर्ट की स्थापना कब की गई? जब ये सुप्रीम कोर्ट थोड़ी था, तब तो ये कोर्ट था। नेट पे देखते हुए बच्चे ने बताया कि सर अट्ठाईस जनवरी उन्नीस सौ पचास को हमारा सुप्रीम कोर्ट बना था। सुप्रीम कोर्ट तेरी बात सही है, शिवनाथ कह रहा है कि गुरुजी सुप्रीम कोर्ट के रूप में ये एक कोर्ट था, इसे बोलते थे एपेक्स कोर्ट। क्या बोलते थे? एपेक्स कोर्ट कहा जाता था। और ये एपेक्स कोर्ट बना था 1774 में। कब बना था? 1774 में। और ये कहां पे था? कोलकाता। और ये बाद में चल के ये हमारे देश का क्या बन गया? सर्वोच्च न्यायालय। क्या बन गया? सर्वोच्च न्यायालय। जब ये सर्वोच्च न्यायालय बना तो इसमें एक प्लस आपके सात, टोटल कितने जज होते थे? 8। जब ये सबसे पहले कोर्ट बना था, एलिजाबेथ नामक एक आपके क्या थी? मुख्य न्यायाधीश थी। तो यानी कि एक प्लस आपके तीन। तो कभी प्रश्न आ जाए, जब सुप्रीम कोर्ट सबसे पहले कलकत्ता में बना था तो कितने जज थे? 4। जब हमारे देश का ये सुप्रीम कोर्ट बना तो जज कितने थे? 8। आज धीरे धीरे करते करते हमारे सुप्रीम कोर्ट में जजों की संख्या कितनी हो गई? 34। और 34 इस टाइम बच्चे लाइव देख रहे। क्या वाह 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 वाह। चल चमेली बाजार में। भारत में वयस्क मताधिकार, सिद्धार्थ बोलेगा, वेरी गुड। वयस्क मताधिकार का मतलब आपको एक वयस्क माना जाता है, आपको देश में किसी नेता को चुनने का एक अधिकार है, आपको समझ हो गई हमारे देश का नेता हमारे लिए कुछ करेगा, हाँ वोट दे सकते हो, ठीक है ना। तो वयस्क मताधिकार का उल्लेख किस आर्टिकल में? एक प्रश्न बताइए, वयस्क मताधिकार का उल्लेख किस अनुच्छेद में? अनुच्छेद पूछता है, वयस्क मताधिकार के लिए अनुच्छेद पूछेगा 326 में। किसमें है? आप एक वयस्क मताधिकार हो, आपको वोट मिल सकता है, किस आर्टिकल के अंदर है ये? 326 में। ये चुनाव आयोग के पास होता है। हमारा वोट बनाता कौन है? तो आप बोलोगे सर जो गुरुजी जो चुनाव करवाता है, यानी कि चुनाव आयोग। तो आपने देखा होगा आपका जो पहचान पत्र आता है उसके ऊपर लिखा होता है ना निर्वाचन मंडल, तो निर्वाचन मंडल को बोलते हैं चुनाव आयोग। तो चुनाव आयोग के द्वारा 326 आर्टिकल के तहत आपको एक वयस्क कब माना जाएगा? जब आपकी आयु कितनी हो जाएगी। लेकिन याद रखना पहले वयस्क मताधिकार की आयु कितनी थी? हाँ, ये प्रश्न आता है। इन दोनों में अंतर है। क्या है भैया? अंतर है, यानी कि इनों में यानी कि जो कमी की गई वो कब की गई? 61वां संविधान संशोधन 1989 में। तो ये प्रश्न आएगा, हमारे वोट डालने की आयु में बदलाव कब किया गया? 61वां संविधान संशोधन उन्नीस सौ नवासी है, उन्नीस सौ नवासी होता है, हाँ नवासी में। और ये 21 से घटाकर कितनी कर दी? 18 वर्ष। इस टाइम में सरकार किसकी थी? राजीव गांधी की। किसकी थी? राजीव गांधी की। एक छोटा सा प्रश्न बताना मुझे, आपको किसी गांव का सरपंच बनना है, क्या बनना है? क्या आप गांव के सरपंच को कितने वर्ष की आयु में वोट डाल सकते हो? वोट डाल सकते हो। और सरपंच बनना हो तो ठीक है, धन्यवाद। अगले प्रश्न को देखिए दोस्तों, क्या दिया गया नेक्स्ट क्वेश्चन। निम्नलिखित में से कौन भारतीय राज व्यवस्था का मतलब होता है हमारी जो शासन व्यवस्था है, राज व्यवस्था, पॉलिटिकल साइंस, जो पॉलिटी बोलते हैं हम, ठीक है ना, राजनीति बोलते हैं। भारतीय संविधान रा, भारतीय राज व्यवस्था में सर्वोच्च है, अब बताइए, ऑप्शन दो दिए गए इसके अंदर, एक तो दिया गया संसद, संविधान, सर्वोच्च न्यायालय और आपके धर्म। निम्नलिखित में से भारतीय राज व्यवस्था का सर्वोच्च किसे माना जाता है दोस्तों? फटाफट से कमेंट करें। सर्वोच्च राज व्यवस्था के अंदर सर्वोच्च। अब सोचो और सोचो, संसद है, संविधान है, सर्वोच्च। अब चैट सेक्शन वाले विद्यार्थी देखते हैं, ए उत्तर बता रहे गुरुजी संसद को माना जाता है। संसद का तो काम क्या है? कानून निर्माण करना। अब कानून ढंग का नहीं बनेगा तो जनता धरने पे बैठ जाए, कहां बड़ी हो गई है इसको तो बड़ी सर्वप्रिय डिसीजन किसका मानते हैं? अगर सुप्रीम कोर्ट ने बोल दिया ना कि ये पांच रुपए का है तो पांच रुपए का ही है, मानना पड़ेगा। यानी किसने सर्वोच्च बोला है? क्या बोला गया? सर्वोच्च बोला है, तो ठीक है ना। तो निम्नलिखित में से कौन भारतीय राजव्यवस्था का सर्वोच्च माना जाता है? तो यहां पे आपका फिर गलत हो जाएगा। सर्वोच्च कह रहा है, बड़ा कह रहा है ये, तो अभी थोड़ी देर पहले भी तो बोला था। बस ये ऐसे ही प्रकार के प्रश्न आएंगे दोस्तों। अब कई बच्चे बोल रहे कि सर सी आएंगे, कई बोल रहे बी आएंगे। नीलम यादव ये इमोजी वाला सिंबल छोड़ दे बेटा, नहीं तो तेरे फोन में से थप्पड़ ऐसे लगेंगे समझ में नहीं आएंगे, तेरे गाल हो जाएंगे बंदर जैसे। आगे देखिए, भारतीय संविधान में शामिल नीति निर्देशक तत्व कहां से लिए गए? वेरी गुड, धन्यवाद। राज्य के नीति निर्देशक तत्व डीपीएसपी बोलते हैं इनको, डायरेक्ट पॉलिसी। तो ये लिए गए आपके आयर। अब एक बात बताइए, आयरलैंड की राजधानी का नाम क्या है? बता रखिए। राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का जो उल्लेख मिलेगा, भाग संख्या कई बार पूछेगा, भाग संख्या, तो भाग संख्या फोर्थ में, किसमें? और इसके लिए आर्टिकल और पूछेगा कौन कौन से अनुच्छेद है, छत्तीस से लेकर इक्यावन तक। और इसी के तहत एक आर्टिकल आता है चालीस, ये शिवनाथ ही बताएगा और कोई नहीं बताएगा। अनुच्छेद चालीस के तहत किसका गठन किया जाता है? वेरी गुड, गठन पंचायत का गठन, पंचायत का गठन। तो पंचायत का गठन किस आर्टिकल में किया गया है? चालीस के अंदर। किसमें किया गया है? दीपक कर लेगा। अब एक बात बता दे, राज्य के नीति निर्देशक तत्व किस राज्य कहां से लिए गए हैं? आयरलैंड की राजधानी का नाम है डबलिन। क्या नाम है? एक राजधानी मिलेगी आपको बर्लिन। क्या मिलेगी? बर्लिन मिलेगी आपको जर्मनी की। कहां की मिलेगी? जर्मनी की। तो जर्मनी से आपके क्या लिए गए? आपातकाल लिए गए। क्या लिए गए? आपातकाल लिए गए। एक छोटा सा प्रश्न बताइए, भारतीय संविधान में मूल कर्तव्य कहां से लिए गए? मूल कर्तव्य जो विश्व का सबसे बड़ा देश है, मोटोड़ो देश रूस। विश्व में आपके लिए जो मौलिक अधिकार लिए गए विश्व के किस देश से? मौलिक अधिकार संयुक्त राज्य। हमारे देश में प्रस्तावना कहां से लिए? ओनली फॉर प्रस्तावना। हमारे देश की प्रस्तावना की लैंग्वेज ऑस्ट्रेलिया। अब एक छोटा सा प्रश्न बता दो मुझे, भारतीय संविधान जो लागू किया गया उस समय देश का प्रधानमंत्री कौन था?
और लागू होते ही हमारे देश का पहला राष्ट्रपति कौन बना? राष्ट्रपति कौन बना? डॉक्टर राजेंद्र, राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। जाट की जाटनी दीपक है सर, क्या बात है यार। जाटनी आज भाई दीपक में फंस ली और इब्बी को ढंगू तो पढ़ लियो, यही काम करना है क्या थाने? जाट की जाटनी, ये क्या आईडी बना रखी है? नाम रख ले कोई गोलू मोलू सोलू बाबू सोना। आगे देखिए, भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य अभी पढ़ा है, हाँ रूस से लिए गए। मौलिक कर्तव्य कहां से लिए गए? अगर रूस ऑप्शन में ना हो तो इसका नाम आता है पूर्व, पूर्व सोवियत, सोवियत संघ। अरे राहुल, आपके पिताजी रूस गए हुए क्या? इटली या कतर? कतर, कतर। अब एक बात बताइए, कतर, कतर राजधानी है या देश है? हाँ, तो ये कतर आपके क्या है? देश है, और इसकी राजधानी क्या है? दोहा। और दो हजार, 2018 के जो फीफा वर्ल्ड कप हुए थे, सॉरी 2000 आपके 22 के, 22 के कहां हुए थे? यहीं पे हुए थे। तेरे पिताजी ने तो देखे हो फुटबॉल। अच्छा, यही कंपनी के स्पॉन्सर बन गई कंपनी, सारो पैसों उड़े इन्वेस्ट कर दियो। भारतीय संविधान में समवर्ती सूची की अवधारणा। गुरुजी ये क्या लफड़ा है? इधर आ रोहित, इधर आजा, इधर दीपक के पास आ, आजा इधर आजा। वो समझ गया जिसको बुला रहा हूं, वो समझ गया, आजा इधर। वो चुलबुलू पांडु इधर आजा। रोहित है, राहुल नाम है, तो फिर बोल रहा रोहित कोई नहीं है, इधर बैठ जा दीपक के पास। आगे आएगा, हाँ तुझे शील्ड देता हूं। समवर्ती सूची की अगर बात की जाए तो समवर्ती सूची वह होती है जिसके ऊपर संघ और राज्य ये दोनों मिलके क्या करते हैं? हाँ, कानून बनाते हैं। क्या करते हैं? और ये ली गई आपके ऑस्ट्रेलिया के संविधान से, और इसे हमारे संविधान में कब जोड़ा गया? 1935 में जोड़ा गया। अब ध्यान से सुनना, एक होती है संघ सूची, क्या होती है? और एक होती है राज्य, और एक होती है सम समवर्ती। अब एक बात बताइए, समवर्ती के विषय पूछे तो राज्य के बोले तो, और इसके 101, ये चेंज हो गए, लेकिन कई किताबों में 100, 61 और 52 मिलेंगे, तो ये वाली चीजें मत पढ़ना दोस्तों, अब आपके नए अपडेट हो गए। अब एक बात बताइए, हमारे देश में जो रेल है, क्या है भैया रेल, ये राज्य की है या केंद्र की है, दोनों की है?
तो रेल संचालन कौन करता है? केंद्र करता है। तो रेल नामक विषय किस सूची का विषय है? अगर आपसे बोल दे कि गुरुजी शिक्षा, शिक्षा किसकी है? राज्य की या संघ की? अकेला राज्य शिक्षा को बढ़ावा नहीं दे सकता, इसलिए ये बोलेगा मैं भी सपोर्ट करूंगा, तो ये बोला मैं उसको चला लूंगा, इसलिए दोनों की हो गई, तो ये किसकी हो गई? कृषि नाम आता है, कृषि, कृषि नामक विषय किसका है? कृषि राज्य का, ओनली फॉर किसका है? राज्य का। जनगणना किसका? जनगणना कराता कौन है? केंद्र सरकार, तो इसलिए किसका है जनगणना? बैंक की बात आ जाए तो बैंक किसका विषय? बैंक दोनों का है, समवर्ती का, दोनों में आता है बैंक, आपको ध्यान देना है। हैप्पी नितेश केशव भाई ये चैट क्या लिखी है? जय हिंद गुरुजी, जय हिंद, जय हिंद, वंदे मातरम, वंदे मातरम। भाई साहब रुक जाओ भाई, दोनों जना रुक जाओ। के खब्बी है थारे? थारा के खब्बी है? कौन सो है? कौन है शिवनाथ? जीती है पूरा आ जाओ राजा, मैं को अपना घर का बालक आ जाओ राजा, पूरा मैं खेंडा दूं और भेज देना है। हाथ पकड़ के टूम ना दिखाऊं, एक थाने टूम दिखाऊंगा, रुक जाओ, आ जाओ राजा, मैं को प्यार हुआ जा, रुको रुको, सारा ऑनलाइन का रुको, थाने एक बढ़िया सो कार्टून दिखाऊंगा आज मैं। अरे ओ शाहरुख खान खड़े हो रहे पूरा, इधर आ जा बेटा, मारूंगा नहीं मारूंगा। क्या बात है, लाल बुरसट काली कोट, ऊपर मुँह कर, इन दिखा, नाम क्या तेरो? जोर से बोल, जोर से बोल। मुंह में क्या है? गोज में क्या है? छोड़ दी, पक्की बात है, मेरे सौगन खा जा, मन मारो के हैं? इधर आ, माइक चलिए बता जीतू, खाना रोटी ढंग की हो रही होगी, काचे काट रहा होगा। ये भाई साहब इसकी एज नहीं हुई, और ये बच्चे की एज क्या महीना कम है, एक साल कम है क्या? साढ़े सोलह का हुआ है तो फार्म नहीं भर रहा। ये पूरे हॉस्टल को तंग यही करता है और अभी भी कुछ नहीं कर रहा है। तो ये फिर नहीं बोलियो, झूठ बोलियो यो, कोई नहीं जा, कार्टून नहीं है भाई साहब, होनार भावी फौजी जा, बेटा बैठ जा, और ये कपड़े कपड़े धो लिया कर। तो दोस्तों अगर आप भी ऑफलाइन आप हमारे पास आके तैयारी करना चाहते हो तो आ सकते हो दोस्तों।
राहुलिया, पूर्णा जेब। अगले प्रश्न को देखिए क्या दिया गया। नीति आयोग का नीति का पूरा अर्थ बताना है। हिंदी में बोलते हैं, देखो हिंदी में लिख देता हूं, हिंदी में लिखता हूं, राष्ट्रीय भारत, राष्ट्रीय भारत परिवर्तन, परिवर्तन संस्थान, national institution for transforming India. अब ये बताएगा रोहित, ये जो नीति आयोग है ये किसकी जगह काम कर रहा है? तुझसे नहीं पूछा, इस योजना आयोग कब कर रहा है? अब इसकी स्थापना कब हुई? आज बताया था, ये कौन बताओ, ये तो आओ ही को नहीं, पूछ ले, पूछ ले तू, कब हुई? 1 जनवरी। दीपक इतनो पढ़ने लाग गयो रहा। नीति आयोग के वर्तमान में आपके सीईओ कौन है? वर्तमान में सीईओ तो याद रखना वी आर आपके सुब्रमण्यम, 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 सुब्रमण्यम। और एक बात बताइए, इसके अध्यक्ष कौन है वर्तमान में? अध्यक्ष दीपक बोलेगा, नरेंद्र मोदी। बनवारी एक बात बता दे, नरेंद्र मोदी नामक एक क्रिकेट स्टेडियम है, ये किस राज्य में है और गुजरात के किस जगह पे? अहमदाबाद। वाह यार बनवारी पढ़ता है यार तू तो। हाँ आगे देखिए क्या दिखे, मूल संविधान में कितने अध्याय या चैप्टर या भाग संख्या है? मूल संविधान है। देखो हमारे संविधान में जो भागों की संख्या या मूल संविधान की अगर बात की जाए तो जब हमारा संविधान लागू किया गया, क्या किया गया? लागू किया गया संविधान लागू, तो लागू के समय आपके जो भाग संख्या थे वो कितने थे? 22। लेकिन कुछ भाग संख्या ऐसे बन गए जो बाद में नए बन गए, जैसे 4 के, 9 के और 13 के, इसलिए टोटल ये कितने हो गए, यानी कि टोटल कितने हो गए आपके? 25। अब यहां पे प्रश्न क्या दिए गए, मूल संविधान का मतलब जो वर्तमान में संविधान है, हाँ तो आपके भाग या अध्याय की संख्या पूछे तो यहाँ पे 22 भी दे रखा है, 25 भी दे रखा है। इसलिए जो army के जितने भी स्टूडेंट है या डिफेंस की तैयारी करते हैं वो 22 मत करना, वो आपको टोटली पूछ रहा है जो वो वर्तमान के पूछ रहा है। तो 22 प्लस 3 यानी कि टोटल कितने हो गए आपके? 25। कितने हो गए भैया? 25। नीलम यादव ने बताया कि सर 25 आएगा, 25। दीपक चौधरी कह रहे सर 25 ऑप्शन। अगले प्रश्न को देखिए दोस्तों क्या देगा नेक्स्ट क्वेश्चन। हाँ, संविधान के किस भाग में नीति नेतृत्व है? भाग संख्या इंपोर्टेड आ गया आपके, कौन कौन से भाग में क्या क्या उल्लेख मिलेगा। एक बात बताइए, आपके किस भाग के अंदर संविधान संशोधन का उल्लेख है? संविधान संशोधन का उल्लेख है, तो याद रखना भाग संख्या बीस में। किसके अंदर है? कौन से भाग संख्या के अंदर नागरिकता का उल्लेख है? नागरिकता, वेरी गुड, नागरिकता सेकंड में। किसके अंदर है? भारत में राज्यों की बात कहां बोली गई है? राज्यों की बात, खाली राज्यों की बात बोली गई है, तो राज्यों की बात है फर्स्ट में। और अगर प्रश्न आ जाए गुरुजी राज्य सरकार किसके अंदर है, राज्य सरकार, तो राज्य सरकार याद रखना आपके सिक्स्थ में। केंद्र सरकार की अगर बात बोले तो केंद्र सरकार किसके अंदर है? केंद्र सरकार की अगर बात बोले तो याद रखना पांच में। किसके अंदर है? राज्य के नीति नेतृत्व की अगर बात बोले तो, और मूल अधिकार बोले तो मूल अधिकार, अधिकार बोले तो, और मूल कर्तव्य बोले तो मूल कर्तव्य, तो मूल कर्तव्य लिख तो दियो चार क्या में, ठीक है। और आपके भाग संख्या नौ की बात बोले तो नौ दो है, एक नौ और एक नौ के। नौ के अंदर आता है एक तो पंचायत, क्या आता है? पंचायत, और एक आएगा आपके नगर, नगर निकाय, निकाय, हाँ नगर पालिका, वो चीजें। तो पंचायत का उल्लेख किस भाग संख्या में है? नौ में है। पंचायत का अगर बात करें, सॉरी पंचायत का नौ में, नौ क्या के अंदर आपके नगर पालिका या नगर परिषद। और मूल अधिकार कहां से लिए गए? बनवारी बोलेगा, वेरी गुड, यूएसए से लिए गए। दिमाग तो काम कर रहे हो यार, पढ़ने लग गयो प्रशांत, बता दे वो मूल अधिकार, मूल अधिकार कहां से लिए गए? कहां से लिए? हाँ सही है, यूएसए। और मूल कर्तव्य कहां से लिए? मूल कर्तव्य हाँ रूस से। देख ले शिवनाथ तो हल्को मानना गया ना। वर्तमान में संविधान की आठवीं अनुसूची, आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाएं हैं? भाषाएं कितनी है दोस्तों? अब एक बात बताइए, क्या बाईस भाषाओं में अंग्रेजी शामिल है? अंग्रेजी शामिल है? क्या बाईस भाषाओं में संस्कृत शामिल है? क्या बाईस भाषाओं में तमिल शामिल है? क्या बाईस भाषा में तेलुगु शामिल है? तेलुगु। क्या बाईस भाषाओं के अंदर मराठी शामिल है? मराठी। ये सारी की सारी शामिल है दोस्तों। लेकिन अगर मैं बात करूं तो कौन सी भाषा शामिल है? नहीं। अब एक छोटा सा प्रश्न बता दिए, आपका अगर सुप्रीम कोर्ट जो कार्य करता है उसकी लैंग्वेज क्या है? अंग्रेजी। क्या है भैया? हमारे सुप्रीम कोर्ट की भाषा क्या है? अंतिम डिसीजन की अंग्रेजी है। क्या है भैया? अंग्रेजी। हमारे संसद में आपकी भाषा हिंदी और अंग्रेजी दोनों है, लेकिन कोई सांसद, कोई व्यक्ति, कोई सदस्य अगर भाषण अपनी भाषा में देना चाहे तो अपनी क्षेत्रीय भाषा में भाषण दे सकता है, ठीक है। तो एक बात और याद रखना, वर्तमान में जो आठवीं अनुसूची है इसके अंदर टोटल भाषाएं कितनी आपकी? बाईस। लेकिन एक बात बता दो, आठवीं अनुसूची जब लागू किया गया हमारा संविधान लागू, और कब हुआ? उन्नीस सौ पचास में, तब आपकी कितनी भाषाएं थी? वेरी गुड भाषा तन तो आवे यार, चौदह भाषा, वाह यार, चौदह भाषाएं। कितनी भाषाएं? अब आपसे प्रश्न आ जाए गुरुजी नई भाषाएं कौन कौन सी जुड़ी है, नई भाषा बता दो।
नहीं, कई हैं, कई संविधान संशोधन है। भाषाएं नई बताइए, जो नई, बिल्कुल नई भाषाएं, बिल्कुल नई, न्यू भाषाएं, न्यू भाषाएं अगर बात की जाए तो नई भाषाएं। एक तो याद रखना सिंधी, कौन सी भाषा? और एक आएगी आपके सामने नेपाली, और प्लस में एक आएगी कोंकणी, कोंकणी, और प्लस में आएगी एक मणिपुरी, मणिपुरी, और एक आएगी आपके सामने भैया बोडो, बोडो, प्लस में डोगरी, डोगरी, और एक आएगी आपके सामने संथाली, संथाली, और एक आएगी मैथिली, क्या आएगी? मैथिली। तो आपके टोटल कितनी भाषाएं हो गई? एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, आठ और चौदह, यानी कि वर्तमान में आपके टोटल भाषाएं कितनी है? नई, सबसे नई भाषा पूछे तो कौन सी है सबसे नई? ये चारों एक साथ जोड़ी गई 2003 में बानवा संविधान संशोधन, बानवा संविधान संशोधन में नेपाली, कोंकणी और आपके मणिपुरी, इनको जोड़ा गया आपके इकहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ आपके बानवे में। और जो ऊपर वाली सिंधी भाषा जोड़ी गई आपका सड़सठवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ सॉरी इकसठवां नहीं, इक्कीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ सड़सठ के अंदर, इक्कीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ सड़सठ। रुक जाओ रे, ओ खब्बी है कि कोई इना तो उरा बैठ, राहुल उरा, वो प्रदीप उरा, आजा उरा आजा, उना आजा आजा आजा। आ एक और दिखाता हूं भाई साहब आपको मैं, जोकर है हमारा बना हुआ, इधर आजा, पकड़े ले रोहित ने। इधर देखिए दोस्तों, एक छोटा सा प्रश्न बता दो भाई। अरे छोड़ो छोड़ो, बाईस भाषाओं में सबसे ज्यादा बोली जाने वाली भाषा कौन सी है? बोली जाने वाली कौन सी भैया? हिंदी। कौन सी है? अब एक बात बताइए, हिंदी आपकी राष्ट्रभाषा या राजभाषा है? हमारे देश की राजभाषा हिंदी, राष्ट्रभाषा है ही नहीं। अगले प्रश्न को देखिए, चल रहा हूं। संविधान के किस भाग में नागरिकता का उल्लेख मिलता है? संविधान के किस भाग में नागरिकता का उल्लेख मिलता है दोस्तों?
संविधान के किस भाग में नागरिकता का उल्लेख मिलता है? किसमें मिलता है? और हमारी नागरिकता कैसी है? एकल बोल दो या बोल देंगे इकैरी, इकैरी। एकल संक्रमणीय मत प्रति वो अलग चीज हो गई, नागरिकता पूछ रहा हूं कैसी है? एकल, सिंगल सिटीजनशिप। एक बात बताइए, नागरिकता के लिए अनुच्छेद कितने? अनुच्छेद, अनुच्छेद 5 से लेकर 11 तक कितने हैं? 5 से लेकर 11। हमारी नागरिकता कैसी है? एकल, ये बात कहां से ली हमने, कहां से ली है? अब एक छोटा सा प्रश्न बता दो, भारत का नागरिक प्रथम कौन है? भारत का प्रथम नागरिक कौन है? और भारत का तीसरा नागरिक कौन है? तीसरा। और देश का चौथा नागरिक है राज्यों के राज्यपाल, राज्यों के राज्यपाल। सचिन यादव, आप मजे क्यों ले रहे हो भाई साहब? आप भारत की, हम भारत के नागरिक। अगले प्रश्न को देखिए दोस्तों, क्या दिया नेक्स्ट क्वेश्चन। वर्तमान में भारतीय संविधान में कुल कितनी अनुसूचियां हैं? वर्तमान में भारत के संविधान में देखो, जब लागू किया गया, क्या किया गया? लागू के समय, समय बोलो या बोलोगे पहले, पहले थी, पहले कितनी थी? 8, और आज कितनी है? अब कई बार यह प्रश्न आता है कि नई कौन सी जुड़ी, न्यू, न्यू जो शेड्यूल है यानी कि नई, तो नई कौन सी? एक तो नौवीं, कौन सी है? नौवीं को जोड़ा गया पहला संविधान संशोधन उन्नीस सौ बावन में, उन्नीस सौ बावन में। दसवीं अनुसूची को जोड़ा गया आपके भैया याद रखना है, बावनवा संविधान संशोधन उन्नीस सौ पिचासी में, ठीक है। और ग्यारहवीं अनुसूची को जोड़ा गया, ग्यारहवीं अनुसूची को ध्यान देना आपके, ग्यारहवीं अनुसूची तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे। और आपके बारहवीं अनुसूची को जोड़ा गया चौहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे। अब कई बार प्रश्न ये आता है कि सर ये अनुसूचियों में काम क्या है, कौन सी अनुसूची किससे संबंधित है? देखो नौवीं अनुसूची का संबंध याद रखना भूमि, भूमि सुधार कानून। तो भूमि सुधार के लिए जितनी भी बातें हैं वो कौन सी अनुसूची बताती है? नौवीं। और दल बदल कानून, दल बदल बदल कानून की अगर बात की जाए तो वो कौन सी में हो गई? दसवीं में। और उसके बाद में पंचायत की अगर मैं बात करूं, पंचायत की, पंचायत राज व्यवस्था किसमें? ग्यारहवीं में। और आपके नगर, नगर निगम की बात बोलूं, नगर निकाय, नगर पालिका वगैरह, ये कौन सी में है? बारहवीं में। लेकिन अगर मैं बोलूं आपको शपथ का, किस, आ, किस अनुसूची में शपथ का उल्लेख है, तो शपथ के लिए कौन सी बताओगे? तीसरी। वेतन की अगर बात बोले तो दूसरी, क्या बोलोगे? दूसरी। और भाषाओं की बात कोई नहीं बोलेगा, बनवारी बोलेगा। भाषाओं की, भाषाओं के लिए अनुसूची बताते बनवारी।
यार कर क्या रहा है, इससे पहले वाला प्रश्न तो था वो, अभी बताए, भूल ही गया क्या इतनी देर में? सर थोड़ा सा जल्दी से पढ़ाओ। अशोक जी कर रहे हैं, कर रहे हैं, कर रहे हैं भाई। अगले प्रश्न को देखिए दोस्तों, क्या दिया गया नेक्स्ट क्वेश्चन। भारतीय संविधान के अनुच्छेद के तहत हिंदी को संघ की आधिकारिक भाषा बताइए, क्योंकि संघ की आधिकारिक भाषा यानी कि हमारे संघ की राजभाषा हिंदी या राष्ट्रभाषा, इसको मान्यता दी गई। आर्टिकल पूछ रहा है, याद रखना दोस्तों, हमारी जो हाँ आधिकारिक भाषा हिंदी, हिंदी की बात बोले तो क्या बोलोगे? आर्टिकल 343 में बोला गया हमारे देश की क्या होगी राष्ट्र भाषा, लेकिन हमारे राष्ट्र की राष्ट्रभाषा नहीं है, इसलिए आर्टिकल तीन सौ तियालीस, तीन सौ तियालीस ए के तहत इसको हमने क्या बना रखा है? राजभाषा। क्या बना रखा है? राजभाषा। और इस राजभाषा का दिवस कब आता है आपके? हिंदी। और राजभाषा की मान्यता कब मिली इसे? चौदह सितंबर, चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को। और याद रखना आपके जो हिंदी दिवस आता है ये उन्नीस सौ तिरपन से शुरू किया गया और तिरपन से क्या बनने लग गया? हिंदी दिवस। तो हिंदी दिवस किस तारीख को आता है दोस्त? चौदह सितंबर को। एक छोटा सा प्रश्न बता दो मुझे, हमारी जो ये इस प्रकार के आंकड़े लिखे गए इनकी लिपि का नाम कोई नहीं बोलेगा, बस एक ही बोलेगा, दीपक। प्लीज कोई मत बोलना प्लीज। ये जो आपके आंकड़े लिखे हैं ये इस प्रकार के ढंग लिखे हैं, जैसे ए को ऐसे लिखा है, तय को ये लिखा है, है को इस प्रकार लिखा है, ये बनावट क्या है? ये लिपि है। लिपि का नाम क्या हमारी? वेरी गुड, क्या है भैया? देवनागरिक, देवनागरिक, देवनागरिक। और पंजाबी भाषा की लिपि क्या है? गुरुमुखी। क्या है भैया? गुरुमुखी। अगले प्रश्न को देखिए दोस्तों, अगर प्रश्न आ जाए 345 में क्या है गुरुजी, तो 345 याद रखना, राज्यों की, राज्यों की अधिकारी भाषा, राज्यों की अधिकारी। अब एक बात बताइए, अधिकारी भाषा में पंजाब की अधिकारी भाषा क्या है? पंजाब की, हाँ, गुजरात की और महाराष्ट्र की और गोवा की कोंकणी, और मलयालम कहाँ की है? केरल की। और कर्नाटक की कन्नड़, कर्नाटक की क्या है? कन्नड़। तो सारे विद्यार्थी भाई सेशन को लाइक व शेयर भी किया करो। लास्ट क्वेश्चन और करते हैं अपनी क्लास का, एक और क्वेश्चन कर लेते हैं, फिर अपनी क्लास को विराम देंगे। इसके बाद में क्लास है क्या? ठीक है, आगे देखिए, सत्यमेव जयते को कहां से लिए गए? सत्यमेव जयते हमारे देश का ये राष्ट्रीय आदर्श वाक्य है। हमारा आदर्श वाक्य क्या है? सत्यमेव जयते। हमारा आदर्श वाक्य, राष्ट्रीय वाक्य सत्यमेव जयते, और इसे ग्रहण किया गया आपके मुंडोक उपनिषद। अगर आप हमारी PDF से रिलेटेड कोई भी सूचना लेना चाहते हो दोस्तों तो ऑक्सफोर्ड कैरियर आपके यूट्यूब चैनल के साथ साथ आपका यही आपका टेलीग्राम है। अगर कोई विद्यार्थी किसी पर्सन से रिलेटेड या कोई इंफॉर्मेशन रिलेटेड हमारे पास फिजिकल की तैयारी करने के लिए, जैसे कई बच्चों ने एसएससी का पेपर दिया, पेपर अच्छा हुआ है, वो पास हो जाएगा, फिजिकल में नंबर हो जाएगा, तो फिजिकल की तैयारी करने के लिए हमारे संस्थान में आ सकते हैं। तो सूबेदार जी सुरेंद्र जी खीचड़ फिजिकल की तैयारी खुद कराते हैं क्योंकि army से वो रिटायर्ड हैं। और एक बात और बोलना चाहता हूं दोस्तों, बस एक मिनट का समय और लूंगा आपका, ज्यादा नहीं लूंगा। अगर कोई विद्यार्थी हमारे द्वारा तैयार किए गए 100 मॉडल टेस्ट पेपर लेना चाहता है, कितने भैया? 100 मॉडल टेस्ट पेपर, उसी में था क्या? कोई दिक्कत नहीं। हाँ हाँ, मॉडल पेपर के लिए आपको कितने रुपए करने देने पड़ेंगे भैया आपके? उनचास रुपए। और इसके लिए आपके नंबर मैंने बताया था आपको, वो कहाँ चला गया, दोबारा से दोबारा निकालना पड़ेगा उसको। ये देखिए आप, हाँ, तो 10 सालों में तैयार किए गए आपके लिए भैया मॉडल टेस्ट पेपर है ये, इनको आपको परचेज करना है। तो दिए गए आपके eight nine double eight two three two eight five four पे आप मैसेज कर सकते हो और इन मॉडल पेपर को लेकर आप अपना सुनहरा भविष्य बना सकते हो, माता पिता का सपना पूरा कर सकते हो। टाइम टेबल सुन लो, कई बच्चे टाइम टेबल के लेकर बहुत वो रहते हैं। सुबह 8 से लेकर 9:30 बजे तक आपके कल आपके साइंस की क्लास है, एक दिन साइंस की क्लास चलेगी, एक दिन मैथ की क्लास चलेगी। फिर 9:30 बजे से लेकर आपके 11 बजे के बीच में चलेगी आपकी जीके की क्लास। फिर उसके बाद जल्द आपके लिए मैथ की लाइव क्लास करेंगे, मैम की क्लास भी। और शाम को रात्रि मॉडल टेस्ट पेपर 9:15 बजे शुरू होगा और उसके बीच में एक दो दिन के बीच में मैं जीके का मॉक टेस्ट लेकर आपके सामने लाइव आऊंगा, या तो सुबह 6:15 बजे या सुबह 7:15 बजे या रात्रि 12:15 बजे, जिसमें आपको 30% मिलेंगे जीके और साइंस के मॉक टेस्ट। तो जीके साइंस का मॉक टेस्ट मिलेगा 30% एमसीक्यू। तो ये कमेंट करके बताना वीडियो के अंत में, बंदूक से छोड़ी गई गोली कौन सी ऊर्जा होती है? ये कल हमारे रोबोट सर बताएंगे आपके। न्यूटन का तीसरा नियम है ये, ठीक है ना, यांत्रिक ऊर्जा होती है क्या ये? ठीक, आगे देखते हैं, ये साइंस वाले गुरुजी बताएंगे आप।